आज कि वीडियो में हमनों कवर करेंगी क्लास 6 जनर इंग्लिस का लाशन 3 दा किंग एंड़ स्पाइडर एक राजा मकडी की कहानी है जो सब्सक्रा चुखा लाज है वहां मक्री को वह बार बार दीवार चटेपर देखता पिटलेश अंद में जो मक्री होती है वो दीवार पे सफ़ल हो जाती है वह अपने सिना को खटा करता है जो den द रड़ता है नहीं सत्रों को फञारा देता है तो ऐसी यह कहानी चलिए शुरू करते हैं दिस अलेशन यू सुद्ध ही तिस जो है दिस और इसको मिला की बना हुआ है यह एक पार्ट है जिसे सुना होगा ट्रै अगेन फिसे कोहुष करो इप एट फस्ट यू डिडिन सस्टीड यदि एक बार में तुम सफल नहीं हुए ट्रै अगेन सुछ से कोहुष करो Once upon a time एक शमय की बात है There was a king, एक राजा था He had fought many battles He had fought कोई काम हुआ था इसने बहुत सारे युद्धों को लड़ा था And won and जीता था He was a wise brave and kind ruler वाई बुद्धिमान, बहादूर और दयालू राजा था People were very happy in his kingdom और लोग उसके राज में, kingdom में बहुत खुश थे Once एक बार a neighboring king, एक पडोस का जो राजा था Attacked his country उसके राज पर उसने अक्रमन कर दिया Luck did not favor him this time और भाग जो था इस बार उसके पक्ष में नहीं था He lost the battle वह युद्धार गया Many of his soldiers were killed उसके बहुत सारे जो स्ञनिक थे, वो मारे गए And others ran away to save their life और जो बचे हुए थे, वो अपने प्राणों को बचा कर भाग गए The king himself had to hide in a cave और राजा ने स्वयम को भी एक केब में हाइड छपा लिया He was very sad and worried, बहुत दुखी और चिंतित था One day, एक दिन, he saw a spider going up the wall उसने एक मकडी को दिवार पर going up उपर जाते हुए देखा It climbed a little, but slipped and fell down या थोड़ा ही चड़ पाती थी लेकिन फिसल कर नीचे गर जाती थी It tried again and fell again इसने दोबारा कुहस की और फिर से नीचे गर गई The spider did not give up लेकिन उस मकडी ने इसे नहीं छोड़ा It kept on trying and still kept falling वह लगातार कोहित करती रही और गिरती रही This happened many times और ये कई बार हुआ At last, अन्त में the spider succeeded in claiming the wall Spider थी, मकडी थी, वद्धिवार पर चैने में सफर हो गई The king said to himself, तब राजा ने खुछ से कहा If यदि this spider a small insect ये मकडी एक छोटा सा कीड can succeed in claiming the wall By trying again and again बार बार प्रियास करके दिवार पर चैने में सफल हो गया Why can't I defeat my enemies? तो मैं अपने सत्रों को क्यों नहीं हरा सकता? The king got his confidence back राजा को उसका जो confidence था वापस मिल गया He united his soldiers once again उसने दोवारा से अपने स्टैनिकों को एक कत्र किया And attacked his enemy और अपने सत्रों पे अक्पमर कर दिया The battle continued for many days कई दिनों तक ये युद्ध जुथा चलता रहा And he finally defeated his enemy और अंत में उसने अपने सत्रों को हरा दिया Try, try, try till you succeed कोहिस करो, कोहिस करो, कोहिस करते रहो जब तक की सफल ना हो जाओ ये था हमारा lesson के कैसे जो king है, वो बापास मकडी को देखकर अपने conference को बापास पाता है और अपने सत्रों को फिर से हरा देता है तो ये कहानिया को कैसी लगी हमें comment box में जरूर बताएं अगर पसंद आई हो तो please like और share जरूर करें